आप आसानी से तीस हज़ार कमा सकते हैं उस पैसे से जो भी आपने। बहुत सारे लोगों को यहाँ ना कंट्रोवर्शियल बात लगेगी कि सर क्रेडिट कार्ड तो पहले ही अपने आप में एक बहुत बड़ी समस्या है, लेकिन कॉस्ट तो आपको हर महीने लगानी है, इसीलिए या तो आपके पास लिक्विडिटी होनी चाहिए या आप ठीक तरीके से। बात यह है कि आपके पास किसी भी आने वाली समस्या का समाधान पहले से तैयार हो। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोगों ने हमसे क्वेश्चन पूछा कि सर ये बताएं कि Financial Crisis अगर बिजनेस में आ जाएं तो उससे कैसे उभरा जाए। और मैं धन्यवाद करता हूं सभी व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स का कि आप वैल्यूएबल क्वेश्चंस पूछ रहे हैं और हमारी टीम मुझे सिलेक्ट करके बताती है कि सर ये ये क्वेश्चंस हैं जिसका जवाब हमें अगली वीडियो में देना चाहिए। ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप भी अपना प्रश्न कॉमेंट बॉक्स में अच्छे तरीके से ज़रूर एक्सप्लेन करें ताकि हमारी टीम आपके क्वेश्चन को सिलेक्ट करे और अगला वीडियो आपके वाले टॉपिक पर हो। तो आज हम बात करते हैं कि Financial Crisis को हम कैसे मैनेज करें। फ्रेंड, Financial Crisis ना किसी के साथ भी आ सकता है, है ना। तो Financial Crisis के मैनेज करने का जो तरीका है ना, वो हर व्यक्ति को पता होना चाहिए कि यदि समस्या आए तो समाधान क्या होगा। अच्छी बात वो नहीं है कि समस्या आ जाए तब आप समाधान करेंगे। अच्छी बात यह है कि आपके पास किसी भी आने वाली समस्या का समाधान पहले से तैयार हो ताकि वो समस्या आने से पहले ही कमज़ोर पड़ जाए आपके सामने। तो बात करते हैं Financial Crisis को कैसे मैनेज करें। सबसे पहले जो हमें काम करना है ना, identify the cause of financial crisis. सबसे पहले आपको क्या चेक करना है कि वो जो Financial Crisis आया है उसका कॉज क्या है, उसका कारण क्या है। अब ये कारण कुछ भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि आपके पास सेल नहीं हो रही तभी आप Financial Crisis में आ गए। इसके अलावा भी बहुत सारे कारण हैं जिसकी वजह से लोग फाइनेंशियल परिस्थिति को बिगाड़ बैठते हैं। जैसे एक बात तो मैंने आपको बोला ही है, आपके पास अच्छी सेल नहीं आ रही इसलिए आपके पास Financial Crisis है, क्योंकि सेल से ही बिजनेस में टर्नओवर और वॉल्यूम जनरेट होता है फाइनेंशियली। इसीलिए सबसे पहले आपको देखना है कि कहीं वो Financial Crisis सेल की वजह से तो नहीं है, या कई बार सेल हमारी ठीक होती है लेकिन जो हमारा कॉस्ट है वो इतना बढ़ चुका होता है मटेरियल का कि जिसकी वजह से हम प्रोडक्शन करते हैं तो माल बहुत महंगा बनता है। महंगा बनने की वजह से सेलिंग प्राइस से जब हम कॉस्ट को रिड्यूस करते हैं तो प्रॉफिट नहीं बचता, और अगर प्रॉफिट बचता भी है तो हमारी ऑपरेटिंग कॉस्ट कवर नहीं होती। तो कहीं वो Financial Crisis सेल या कॉस्ट की वजह से तो नहीं है, या कोई लॉस हो गया आपको, फॉर एग्जांपल फैक्ट्री में किसी तरह का कोई चोरी हो गई या आपका रॉ मटेरियल ख़राब हो गया या और बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से बिजनेस में लॉस हो जाता है। या कई बार लॉस किस तरह से होता है कि आपका बैड डेट हो गया।
बैड डेट का मतलब आपने किसी को माल उधार दिया था, वो पैसा लेके भाग गया या आपका पैसा व्यापार में डूब गया, जिसकी वजह से आपको लॉस हो गया। नेक्स्ट कि इकोनॉमी में जो रिसेशन का टाइम चल रहा है, रिसेशन की वजह से आपको लॉस हो गया। कि इकोनॉमी में रिसेशन है तो एग्जिस्टिंग बायर कम माल खरीद रहे हैं, कम माल खरीद रहे हैं तो सेल कम है, घुमा फिरा के वो बात सेल पर ही आ जाती है। तो सबसे पहले आप आइडेंटिफाई करें कि कौन से ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से आपको फाइनेंशियल लॉस हुआ है, कितना फाइनेंशियल लॉस हुआ उसको नोट डाउन करें। उसके बाद जो सेकंड इंपॉर्टेंट स्टेप है वो है buckle down and remove non essential cost. आपको ये देखना है आपके बिजनेस में नॉन एसेंशियल कॉस्ट क्या है। अब ये नॉन एसेंशियल कॉस्ट क्या होती है? कहीं आपका एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा तो नहीं आ रहा, कहीं आपके जो एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा है वो एक्स्ट्रा तो नहीं है। कई बार तो ये देखा गया है कि किसी किसी बिजनेसेस में जो पेंट्री का खर्चा है वो इतना ज़्यादा है, स्टेशनरी का खर्चा है वो बहुत ज़्यादा है, जनरल एयर कंडीशनिंग का खर्चा है वो बहुत ज़्यादा है, सिक्योरिटी से रिलेटेड नंबर ऑफ गार्ड्स आपको जितने चाहिए उससे ज़्यादा आपके पास लगे हुए हैं, या एक ही काम को करने वाले जितने लोगों की ज़रूरत है उससे ज़्यादा लोग वहाँ लगे हुए हैं, जिसकी वजह से आपकी कॉस्ट ज़्यादा आ रही है। तो सबसे पहले उन सभी को बकल डाउन करें और रिमूव कर दें ऐसी कॉस्ट को जिसकी वजह से आपका प्रोडक्शन महंगा हो रहा है, आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट ज़्यादा आ रही है। कई बार ये रीज़न ये भी हो सकता है कि आपकी फैक्ट्री या आपका शोरूम जिस लोकेशन पे है उससे कम कॉस्ट पर आपको कहीं और अरेंज हो सकता है, पर आपका कॉस्ट बहुत ज़्यादा आ रहा है वहाँ पर, तो आप कैसे उसको रिड्यूस कर सकते हैं ये भी आपको देखना है। Next, find out where and how you can reduce cost. आप ये भी देखें कि आप अपनी कॉस्ट कहाँ कहाँ रिड्यूस कर सकते हैं। लगभग इससे सिमिलर पॉइंट है, पर इसमें एक डिफरेंशिएशन क्या है कि यहाँ प्रोडक्शन से रिलेटेड बात कर रहे हैं कि आप क्या ऐसा करें कि आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट कम हो जाए। जैसे आप अपने सप्लायर से बात कर सकते हैं कि भाई मैं इतने लंबे समय से आपसे मटेरियल ले रहा हूँ तो आप मुझे और एक्स्ट्रा क्या डिस्काउंट दे सकते हैं, आपको मॉनिटरिंग बेनिफिट क्या मिल सकता है उनसे कि रेगुलर आप उनके साथ काम कर रहे हैं। इसके अलावा ये भी हो सकता है कि जो आपका लीवरेज ऑफ क्रेडिट पीरियड है अगर वो थोड़ा और बढ़ा दें तो आपको क्या होगा कि सेल करने में और पैसे को एनकैश करने में जो समय है वो एक्स्ट्रा मिल जाएगा, जिसकी वजह से आप Financial Crisis से बाहर आ सकते हैं। तो अपनी कॉस्ट को रिड्यूस करें और कॉस्ट रिडक्शन में हमारी दो चीज़ें हैं, एक है फिक्स कॉस्ट और एक है वेरिएबल कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट मतलब रेंट हो गया या नंबर ऑफ जो एम्प्लॉयज़ आपके फिक्स लगे हुए हैं वो हो गए, या बहुत सारे ऐसे खर्चे जो फिक्स हैं उनमें आप कैसे कमी कर सकते हैं इसको देखें। और वेरिएबल कॉस्ट मतलब जो प्रोडक्शन से रिलेटेड है कि आपका रॉ मटेरियल आपको सस्ता मिल जाए या और भी ऐसे कारण जिसकी वजह से आपकी वेरिएबल कॉस्ट कम हो जाए, वो आप एलिमिनेट करें, उनको रिड्यूस करें। उसके बाद establish good communication with your supplier and ask them for discount. अगर आप अपने सप्लायर से अच्छा कम्युनिकेशन करते हैं और उनसे बात करते हैं कि भाई आपके जैसा सेम मटेरियल मुझे लो कॉस्ट पर कहीं और से मिल रहा है, तो या तो आप मेरे लिए कॉस्ट घटाएं या मैं किसी दूसरे सप्लायर से बात करूं। और कंपटीशन एंड रिसेशन के इस टाइम में हर supplier near to the cost of production आपको मटेरियल देने के लिए तैयार हो जाता है। तो उसकी जो कॉस्ट है उसके लगभग बराबर आपको मटेरियल देने के लिए तैयार है। ज़रूरत है तो केवल उससे ठीक तरीके से कम्युनिकेट करने की। और जब आप अपने सप्लायर से कम्युनिकेट करते हैं तो मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूँ वो कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको ज़रूर करके देगा, जिससे आपका कॉस्ट कम होगा और आप Financial Crisis में आसानी से बाहर आ सकते हैं। Next, change the way you budget. आप किस तरह से बजट बनाते हैं? आपके पास जो सेल्स से टोटल टर्नओवर जनरेट हुआ है, उस टर्नओवर को आप किस किस तरह से एलिमिनेट करते हैं और किस किस तरह से उसका बजट डिज़ाइन करते हैं, डिसाइड करते हैं कि कौन सा पैसा कब कहाँ कितना लगाना होगा। आप प्रोडक्शन के साथ साथ जो कॉस्ट बढ़ा सकते हैं अपनी, वो है मार्केटिंग की। अगर आप मार्केटिंग बढ़ाते हैं, अगर आप सेल्स प्रमोशन पर ध्यान देते हैं, number of sales and sales and marketing executives बढ़ाते हैं, प्रमोशन करने के बाद नंबर ऑफ कस्टमर्स को बढ़ाने का प्रयास करते हैं, तो भी आप ठीक तरीके से अपना प्लान बना सकते हैं। उसके बाद चेंज your sales strategy. आप किस तरह से सेल कर रहे हैं? देखिए, बहुत सारे लोग आज भी ट्रेडिशनल तरीके से सेल करते आ रहे हैं। वो ऑफलाइन बिजनेस करते हैं और वो कहते हैं कि मेरी दुकान पे जो माल बिकता है वही मेरी असली सेल है। लेकिन जो लोग आज इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी के इस युग में अपने बिजनेस को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जरिए नहीं लाएंगे, वो एक तरह से बहुत बड़ा ऑनलाइन सेल्स का वॉल्यूम खो बैठेंगे। इसीलिए ज़रूरत है आप अपनी सेल्स की स्ट्रेटेजी को डिज़ाइन करें। डिज़ाइन करने का मतलब आप डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बनाएं, आप सेल्स रिटेल सेल्स सेंटर बनाएं, आप साथ में अपना होलसेलर्स के साथ टाई अप करें, आप कमीशन एजेंट्स बनाएं, आप एक्सपोर्ट करना शुरू करें, आप ऑनलाइन ई कॉमर्स के ज़रिए सेल करना शुरू करें, या ऐसे सेल करने के तरीके ढूंढें जिसमें आप ऑलरेडी सेल नहीं कर रहे हैं। तो ये आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट देने वाला है। उसके बाद look for the ways to earn extra cash या एक्स्ट्रा मनी आप कैसे जनरेट कर सकते हैं अपने बिजनेस के लिए। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। एक हमारे फ्रेंड है, उनका जो प्लांट है वो सुबह दस बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक चलता है। वहाँ सारी मशीनरी, सेटअप, इक्विपमेंट सब लगा हुआ है। अब उन्होंने क्या किया कि उन्होंने जॉब वर्क पर काम करना शुरू किया, एक्स्ट्रा एम्प्लॉय हायर किए और अपना वो प्लांट जहाँ सारा सेटअप लगा हुआ है वो जॉब वर्क पर किसी और को दे दिया, मतलब जॉब वर्क करना शुरू कर दिया। तो आप देखें कि एक्स्ट्रा कैश कैसे जनरेट कर सकते हैं, है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके बिजनेस में Financial Crisis से बाहर आने के लिए। Use the buffer time of credit card. अभी बहुत सारे लोगों को यहाँ ना कंट्रोवर्शियल बात लगेगी कि सर क्रेडिट कार्ड तो पहले ही अपने आप में एक बहुत बड़ी समस्या है, लेकिन अगर आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल अपने बिजनेस में करते हैं ना तो आपको बहुत अच्छा बफर टाइम मिल जाता है। मैं इसको एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ। मान लीजिए आप रॉ मटेरियल खरीदते हैं जिसकी पेमेंट आपको हैंड टू हैंड करनी थी। आपने एक लाख रुपए का रॉ मटेरियल खरीदा और आपको पता है कि एक लाख रुपए का रॉ मटेरियल से आप आसानी से एक लाख तीस हज़ार रुपये का मटेरियल प्रोड्यूस करेंगे।
लेकिन आपके पास कैश फ्लो ना होने की वजह से आप ये लाख रुपए का मटेरियल नहीं खरीद पा रहे। अगर आप इसकी पेमेंट क्रेडिट कार्ड से करते हैं तो आपको 55 दिन का टाइम मिलता है, जिस 55 दिन के टाइम में आपको ये पेमेंट करनी होगी। अब आपको पता है कि मैं 3 दिन में प्रोडक्शन कर दूंगा और अगले 20 से 30 दिन के अंदर इसको सेल कर दूंगा, तो कहने का मतलब 1,30,000 का माल बेचने के लिए आपको 1 लाख रुपए का बफर टाइम मिल गया कि आप आसानी से 30,000 कमा सकते हैं उस पैसे से जो अभी आपने पे ही नहीं की है। जैसे आपके पास सेल आएगी आप उसको भर देंगे उसके बिल को। तो ये बफर टाइम का इस्तेमाल ज़रूर करें। Next, monitor your business cash flow. अब बिजनेस में ना कैश फ्लो का एक सिस्टम होता है। वैसे तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है जहां पर हम बिजनेस में funds flow and cash flow का मैनेजमेंट सीखते हैं और बिजनेस स्टडीज़ में भी ये बहुत ज़्यादा सिखाया जाता है स्टूडेंट्स को ताकि वो बिजनेस को मैनेज करना सीख जाएं। कैश फ्लो को हम कैसे मॉनिटर करेंगे? हमें ये देखना है कि हमारा जो सेल का क्रेडिट पीरियड है वो कितना है। ज़्यादातर बिजनेस में 7 डेज, 15 डेज, 1 मंथ, 3 मंथ होता है। मतलब आपका पैसा 7 दिन में, 15 दिन में या 3 महीने में या 5 महीने में या 6 महीने में एक साइकिल के थ्रू आपका पैसा आना होता है, है ना। ऐसे ही हमारा जो क्रेडिट का होता है वो किसका होता है? परचेज का। परचेज में भी हमारा क्रेडिट होता है 7 डेज, 15 डेज, 30 डेज, 90 डेज। मतलब आपको जो माल मिल रहा है वो उधार में भी समय पर मिलता है। तो आपको ये देखना है कि आप कैसे अपने कैश फ्लो के मैनेजमेंट को संभालेंगे, क्योंकि अगर आपकी पेमेंट 3-3 महीने में आ रही है, अगर आपकी पेमेंट 3 महीने में आ रही है पर ऑपरेटिंग कॉस्ट तो आपको हर महीने बियर करनी है ना, इसीलिए आप अपने फंड्स को इस तरह से शेड्यूल करें ताकि आप आसानी से अपने कैश फ्लो को मैनेज कर सकें और Financial Crisis से उभर सकें। बहुत सारे बिजनेसेस में तो जो कैश का फ्लो है वो एनुअल बेसिस पर होता है। जब मान लीजिए कोई बिल्डिंग का प्रोजेक्ट चल रहा है तो उसको एक साल में जाके पेमेंट मिलेगी, या मान लीजिए आप मल्टी टावर बना रहे हैं तो टेंथ फ्लोर पर पेमेंट मिलेगी, ट्वेंटियथ फ्लोर पर पेमेंट मिलेगी, थर्टीएथ फ्लोर बनने पर पेमेंट मिलेगी। तो यहाँ पर आपका जो टाइम ड्यूरेशन है ना वो बहुत बड़ा है, लेकिन ऑपरेटिंग कॉस्ट तो आपको हर महीने लगानी है। इसीलिए या तो आपके पास लिक्विडिटी होनी चाहिए या आप ठीक तरीके से कैश फ्लो मैनेजमेंट को ड्राफ्ट करें, तभी आप Financial Crisis से बहुत आसानी से उभर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये कुछ ऐसे तरीके हैं जिससे हम अपने बिजनेस में आसानी से Financial Crisis से बाहर आ सकते हैं। लेकिन इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं बिजनेस को लेकर जिससे हम अपने बिजनेस को एस्टेब्लिश कर सकते हैं, बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जा सकते हैं, बिजनेस की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, बशर्ते हम इन सभी बातों को ठीक से समझें, अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करें। इसके अलावा आपके मन में कोई भी प्रश्न है ना, तो मैंने स्पेशली आपके लिए क्यू एंड ए टाइम दिया हुआ है, आप अपने सभी सवालों के जवाब हमसे पूछ सकते हैं। अभी के अभी आपके मन के सारे सवाल आप यहाँ कमेंट बॉक्स में लिख दें, हम अगली वीडियो में उनका सॉल्यूशन ज़रूर आपको बताएंगे। फ्रेंड्स, मैं अपने बिजनेस टाइम से एक्स्ट्रा टाइम निकालकर आपके लिए बिजनेस लर्निंग Videos बनाता हूं, और वो business learning videos book based content नहीं है, ये वो कंटेंट है जो मैं अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करता हूं, मेरा एक्सपीरियंस है और आपके साथ शेयर करता हूं। इसीलिए कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ जिनके आप वेल विशर हैं उनके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें।
स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।